IPL 2024 का ग्रुप चरण अपने अंत के करीब है, लेकिन प्लेऑफ की तस्वीर अभी पूरी तरह से साफ नहीं हुई है। हैदराबाद को छोड़कर बाकी तीन टीमों में से सिर्फ एक ही टीम ही प्लेऑफ में खेल पाएगी। वो टीम कौन सी होगी, इसका फैसला कल यानी 18 मई को होगा। आज के वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। कल एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेले जाने वाले अड़सठवें मैच में चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर आमने-सामने होंगे। जीतने वाली टीम प्लेऑफ में जगह बना लेगी। चेन्नई सुपर किंग्स को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए सिर्फ एक अंक चाहिए, यानी अगर मैच बारिश में धुल भी जाता है तो वो प्लेऑफ में पहुंच जाएंगे। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को क्वालिफाई करने के लिए इस मैच को 18 रन या उससे ज्यादा के अंतर से जीतना होगा। अगर वो बल्लेबाजी करते हैं तो उन्हें 11 या उससे ज्यादा गेंद बाकी रहते हुए जीत हासिल करनी होगी। अब हम भारत के number one cricket match tipper द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट क्रिकेट मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। चेन्नई और बेंगलोर इस सीजन में पहले ही एक बार आमने-सामने आ चुके हैं और उस मैच में चेन्नई ने आसान जीत हासिल की थी। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर इस समय अंक तालिका में छठे स्थान पर हैं और उनकी फॉर्म शानदार है। उन्होंने अपने पिछले पांच मैच जीते हैं। विराट कोहली, जो इस सीजन के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं, उन्होंने शानदार 661 रन बनाए हैं। फाफ डु प्लेसिस ने भी तीन सौ सड़सठ रन बनाकर उनका अच्छा साथ दिया है। गेंदबाजी की बात करें तो यश दयाल 12 मैचों में 13 विकेट लेकर, मोहम्मद सिराज 12 विकेट लेकर अहम भूमिका निभा रहे हैं। दूसरी तरफ ऋतुराज गायकवाड़ की अगुवाई वाली चेन्नई सुपर किंग्स अंक तालिका में चौथे स्थान पर है। ऋतुराज गायकवाड़ ने शानदार बल्लेबाजी प्रदर्शन कर तेरह मैचों में पाँच सौ तिरासी रन, शिवम दुबे ने तीन सौ नवासी रन बनाए। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी सौ प्रतिशत मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Royal Challengers Bengaluru toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं।
एम चिन्नास्वामी स्टेडियम, बेंगलुरु, बल्लेबाजों का स्वर्ग, उच्च स्कोर वाले मैचों के लिए जाना जाता है। इक्यानवे आईपीएल मैचों में एवरेज फर्स्ट पारी स्कोर एक सौ बहत्तर रन है। अगर Royal Challengers Bengaluru की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में M dot Chinnaswamy stadium, Bengaluru मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर 55 टू पैंसठ के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 20 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 188 टू 210 के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम जरूर बताएं। यह मुकाबला दोनों टीमों के लिए करो या मरो का है। आरसीबी के पास शानदार फॉर्म है, लेकिन सीएसके के पास अनुभव और रणनीति का मिश्रण है। बारिश भी एक फैक्टर बन सकती है। कौन जीतेगा? Our today match report is Bengaluru यह मैच जीतेगी।
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे टेलीग्राम लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।